हेलो दोस्तों, welcome back to my channel Sonu Info Tech. दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं एचपी के लैपटॉप में विंडो कैसे इंस्टॉल करें। ये देखिए यहाँ पर हमारे पास एक बूटेबल पेन ड्राइव। तो दोस्तों इस बूटेबल पेन ड्राइव से आज मैं आपको विंडो इंस्टॉल करना सिखाऊंगा। तो आपको सबसे पहले क्या करना है, अपने किसी भी पोर्ट में, किसी भी यूएसबी पोर्ट में विंडोज़ की पेन ड्राइव को इंसर्ट करना है और लैपटॉप को ऑन करके F9 button को प्रेस करते रहना है। ये देखिए यहाँ पर मैं F9 button press कर रहा हूँ, यहाँ पर ये एचपी का सिंबल आ जाएगा। एचपी का सिंबल आने के बाद आपको यहाँ पर ये शो होगा। ये देखिए यहाँ पर ओएस बूट मैनेजर और फिर बूट फ्रॉम EFI file. यहाँ पर आपको F10 press करना है। ये देखिए यहाँ पर मैंने F10 press कर दिया, यहाँ पर ये सेटिंग खुल जाएगी। ये देखिए यहाँ से आपको जाना है सिस्टम कॉन्फ़िगरेशन पर। यहाँ पर आप सिस्टम कॉन्फ़िगरेशन पर जाएंगे, यहाँ पर जाना है आपको बूट ऑप्शन में। बूट ऑप्शन में जाने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर एंटर करना है। एंटर करने के बाद आपको यहाँ से लिगासी सपोर्ट को इनेबल कर देना है। ये देखिए यहाँ पर हमने लिगासी सपोर्ट को इनेबल कर दिया है। इनेबल करने के बाद हमें क्या करना है, F10 press करना है और येस कर देना है। येस करने के बाद आपको F9 फिर से प्रेस करते रहना है लगातार। यहाँ पर आप देखेंगे मैं F9 लगातार प्रेस कर रहा हूँ। ये देखिए यहाँ पर हमारी स्क्रीन पर एक कोड शो होगा। यहाँ पर ये देखिए हमारा 3188, ये हमारा कोड है। 3188 करने के बाद हमें क्या करना है, एंटर करना है। ये देखिए हमने एंटर कर दिया। एंटर करने के बाद यहाँ पर आप देखेंगे हम फिर से बूट सेक्शन में पहुंच गए। यहाँ पर आपकी हार्ड डिस्क शो हो जाएगी। हार्ड डिस्क शो होने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर अभी हमारी पेन ड्राइव शो नहीं है, उसके लिए हमें क्या करना होगा, यहाँ हमें फिर से F10 press करना होगा। ये देखिए यहाँ से हम इसे, ये देखिए यहाँ पर ये हमने F10 press कर दिया है और फिर से सिस्टम कॉन्फ़िगरेशन में जाना है, बूट सीक्वेंस में जाना है। ये देखिए यहाँ पर, यहाँ पर एक आ रहा है यूएसबी बूट और यहाँ से आप देखेंगे ये डिसेबल हुआ है। यहाँ पर आपको इनेबल कर देना है इसे भी। ये देखिए आप चाहे तो ये दोनों सेटिंग एक बार में ही इनेबल कर सकते हैं। यहाँ पर यूएसबी बूट को इनेबल करने के बाद F10 press करेंगे और येस कर देंगे। येस करने के बाद आपको F9 लगातार दबाना है। यहाँ पर आप देखेंगे हम मैं F9 लगातार दबा रहा हूँ। ओ, ये देखिए यहाँ पर अभी तक ये सेव नहीं हुआ था, तो F10 करने के बाद आपको येस करना है और F9 लगातार प्रेस करते रहना है। ये देखिए यहाँ पर मैं F9 लगातार प्रेस कर रहा हूँ।
ये देखिए मैंने जब ये प्रेस किया तो आपको यहाँ पर ये हमारी pen drive USB hard drive, USB hard drive और हार्ड डिस्क दोनों शो हो गए हैं। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, यूएसबी हार्ड ड्राइव पर जाकर एंटर कर देना है। तो जो विंडो आप इंस्टॉल कर रहे हैं उस विंडो का सिंबल आएगा और उसके बाद यहाँ से आपको लैंग्वेज सेलेक्ट करनी है। लैंग्वेज सेलेक्ट करने के बाद यहाँ से आप टाइम एंड करेंसी फॉर्मेट और फिर नेक्स्ट कर देंगे। ये देखिए यहाँ पर ये नेक्स्ट का सिंबल आया, ये नेक्स्ट का बटन आया हुआ है, यहाँ पर आपको नेक्स्ट करना है। ये देखिए मैंने यहाँ से नेक्स्ट कर दिया है। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ से आपको इंस्टॉल करना है। यहाँ पर आप देखेंगे ये आपको टर्म्स एंड सर्विस और यहाँ से कस्टम इंस्टॉल। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, जिस पेन ड्राइव, जिस हार्ड डिस्क ड्राइव में आप विंडो इंस्टॉल कर रहे हैं उसके पार्टीशन आ जाएंगे। आपको यहाँ पर अपने पार्टीशन को फॉर्मेट कर लेना है जिस पार्टीशन में आप विंडो इंस्टॉल करना चाहते हैं। मैं यहाँ पर सभी पार्टीशन डिलीट करूँगा क्योंकि मैं यहाँ पर क्लीन करने के बाद विंडो इंस्टॉल करने वाला हूँ। यहाँ पर आप देखेंगे मैंने यहाँ पर सभी पार्टीशन डिलीट करने हैं। तो हमें क्या करना है, यहाँ पर जाना है, क्लिक करने के बाद आपको डिलीट कर देना है। ये पार्टीशन मैं डिलीट करके बना रहा हूँ, आप अपने उसी पार्टीशन में विंडो इंस्टॉल करें जिस पार्टीशन में आपने पहले विंडो इंस्टॉल की हुई है। तो आप यहाँ देखेंगे मैंने तो ये डिलीट कर दिए हैं। डिलीट करने के बाद अब मैं फिर से नए पार्टीशन क्रिएट करूँगा। यहाँ पर आप देखेंगे मैं ये पहला पार्टीशन सौ जी बी का क्रिएट करूँगा। आप अपने अकॉर्डिंग जितने जी बी का चाहे क्रिएट कर सकते हैं। पहला पार्टीशन सी ड्राइव होता है, ये बात हमेशा याद रखना। विंडो हम किसी भी पार्टीशन में डाल सकते हैं, लेकिन हमें पहले पार्टीशन में विंडो इंस्टॉल करनी है तो हम पहला पार्टीशन सौ जी बी का क्रिएट करेंगे। यहाँ पर मैंने ये सौ जी बी का पार्टीशन क्रिएट कर दिया है। ये देखिए मैंने यहाँ पर सौ जी बी का पार्टीशन क्रिएट कर दिया। एक पार्टीशन क्रिएट करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर जो स्पेस बचेगा उस पार्टीशन को आप टू से डिवाइड कर देंगे। तो यहाँ देखिए मेरा सौ जी बी का पार्टीशन क्रिएट हो गया है। उसके बाद यहाँ पर जो हमारे पास स्पेस बचा है इस स्पेस को हम टू से डिवाइड कर देंगे। यहाँ पर आप देखेंगे टू से डिवाइड करने के बाद जो आता है आपको यहाँ पर वही डालना है। ये मैंने इसे टू से डिवाइड कर दिया है। अब यहाँ पर मैं आपको डालकर दिखा देता हूँ, ये टू से डिवाइड करने के बाद क्या आया है। ये देखिए one double eight four six nine. तो यहाँ पर अप्लाई करेंगे, यानी दोनों पार्टीशन सेम स्टोरेज के होंगे, यानी कि सेम जीबी के होंगे। यहाँ पर दोनों पार्टीशन में सेम स्पेस होगा। यहाँ पर आपको अप्लाई करना है। अप्लाई करने के बाद आपको क्या करना है, अगर आपने नए पार्टीशन बनाए तो आपको यहाँ पर यहीं के यहीं पर फॉर्मेट करना है और फिर इसके ऊपर वाला पार्टीशन फॉर्मेट करना है।
इसके ऊपर वाला पार्टीशन फॉर्मेट करने के बाद आपको क्या करना है, अगर आप विंडो 10 इंस्टॉल कर रहे हैं तो यहाँ पर आपको 550 एमबी का जो पार्टीशन है इसे फॉर्मेट करना है। और फिर इसके बाद यहाँ से जो हमारी सी ड्राइव है, यानी जो हमारा फर्स्ट पार्टीशन है उसे फॉर्मेट करना है। फॉर्मेट करने के बाद फिर से एक बार पार्टीशन पर क्लिक करें और क्लिक करने के बाद यहाँ से नेक्स्ट कर दें। नेक्स्ट करने के बाद आपकी विंडो इंस्टॉल होना स्टार्ट हो जाएगी। उसके बाद आपको ऐसे ही विंडो इंस्टॉल करनी है जैसे आपने पहले इंस्टॉल की थी, इसमें किसी भी तरह की कोई चेंजेस नहीं है। हो सके तो अपने लैपटॉप को चार्जर से कनेक्ट रखें, क्योंकि हो सकता है आपकी बैटरी लो हो जाए और लो होने के बाद आपकी हार्ड डिस्क को खतरा हो सकता है। यहाँ पर आप देखेंगे हमारी पूरी विंडो इंस्टॉल हो गई है और इंस्टॉल होने के बाद आपका computer रीस्टार्ट हो गया है। रीस्टार्ट होने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर कुछ भी प्रेस नहीं करना है, क्योंकि ये ऑटोमेटिक प्रोसेसिंग होती है। यहाँ पर ये गेटिंग रेडी पर काफ़ी टाइम लेती है विंडो 10 स्टार्ट होने में। आपकी विंडो जब तक स्टार्ट ना हो जाए तब तक आपको कुछ नहीं करना है। यहाँ पर आप देखेंगे मेरी सभी सभी प्रोसेस पूरी हो गई है। उसके बाद हमारी विंडो लगभग स्टार्ट हो गई है। यहाँ पर अब आपको सेटिंग करनी है, कुछ सेटिंग करनी होगी जो आप इस तरह से कर सकते हैं। यहाँ से आपको इंडिया सेलेक्ट करना है। यहाँ पर आप देखेंगे ये यहाँ पर अफगानिस्तान आया हुआ है और यहाँ पर आपको यहाँ पर जाना है और इंडिया सेलेक्ट कर लेना है। ये देखिए यहाँ से मैंने इंडिया सेलेक्ट किया और नेक्स्ट कर देना है। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ से आपका कीबोर्ड लेआउट देखेंगे। कीबोर्ड लेआउट आप यूएस रखें। यूएस रखने से आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं क्योंकि यहाँ पर यूएस कीबोर्ड ही इस्तेमाल होता है। यहाँ पर आप इसे रीनेम करेंगे। रीनेम करने के बाद आपको यहाँ से नेक्स्ट करना है। यहाँ से आप अपने पासवर्ड भी दे सकते हैं और यहाँ से आपको एक्सेप्ट करते चले जाना है। एक्सेप्ट करने के बाद यहाँ पर आप देखेंगे ये हमारा सिस्टम लगभग ऑन हो गया है। ऑन होने के बाद आपको क्या करना होगा, अपने computer पर डेस्कटॉप आइकन लाने होंगे। यहाँ पर आप देखेंगे ये दो आइकन है हमारे, तो उसे लाने के लिए हमें क्या करना है, राइट क्लिक करना है अपने डेस्कटॉप पर। यहाँ पर आप देखेंगे मैंने राइट क्लिक कर दिया। यहाँ पर थोड़ी प्रोसेसिंग होती है जिसकी वजह से यहाँ पर थोड़ा टाइम लग सकता है। यहाँ पर आप देखेंगे मैंने राइट क्लिक किया, पर्सनलाइज में गया, यहाँ पर आप थीम पर क्लिक करेंगे और यहाँ से आप इसे मैक्सिमाइज भी कर सकते हैं। और स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पर देखेंगे डेस्कटॉप आइकन, यहाँ से हम जितने आइकन चाहें उतने डेस्कटॉप पर ले जा सकते हैं। तो यहाँ पर हम दो आइकन डेस्कटॉप पर ले गए हैं। आपको हमारी वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताएं। अगर अच्छी लगी हो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।